तो अब जो हम लोग एग्जांपल्स करने जा रहे हैं के ए ऑफ ऑर्गेनिक एसिड्स, ठीक है बेटा। तो ऑर्गेनिक एसिड में जैसे कि जो अपने सिलेबस में है sulphonic acid, carboxylic, phenol, water, alcohol. जब हम के ए का ऑर्डर निकालते हैं तो सल्फोनिक एसिड का ज्यादा आता है, फिर कार्बोक्सिलिक एसिड का, फिर फिनॉल, फिर वाटर, फिर एथाइल अल्कोहल। अब इसको अगर हम एक्सप्लेन करें तो H प्लस रिलीज कर दो आप। H प्लस जब रिलीज करोगे तो देखो यहां पर सल्फोनेट एनायन बना और सल्फोनेट एनायन में रेजोनेंस होगा, थ्री आर एस मिलेंगे। कैसे? नेगेटिव चार्ज इधर आएगा, हमेशा याद रखना इलेक्ट्रॉन का फ्लो नेगेटिव से पाई की तरफ इधर गया, फिर इलेक्ट्रॉन का फ्लो नेगेटिव से पाई की तरफ गया कि नहीं गया? तो कितने आर एस मिले? थ्री आर एस, और सभी की स्टेबिलिटी इक्वल है, और अगर स्टेबिलिटी इक्वल है तो हाइब्रिड में कंट्रीब्यूशन कितना होगा? इक्वल होगा। तो एक नेगेटिव चार्ज को तीन एटम पर डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए तो partial one by three, partial one by three, negative one by three, बराबर बराबर चार्ज डिस्पर्स हो गया, थ्री ऑक्सीजन में डिस्पर्स हो गया। कार्बोक्सिलिक एसिड, अच्छा हाँ ये भी पूछ सकते हैं एसओ बॉन्ड लेंथ इक्वल होगी due to resonance. Carboxylic acid से एच निकाल दिया, इसे एच निकाला तो देखो क्या बनना बेटा, कार्बोक्सिलेट एनायन मिला। कार्बोक्सिलेट एनायन का रेजोनेंस कराओगे, we will get two R S. दोनों की स्टेबिलिटी इक्वल है, दोनों की स्टेबिलिटी इक्वल है, हाइब्रिड में कंट्रीब्यूशन इक्वल गया, तो अगर हाइब्रिड में कंट्रीब्यूशन इक्वल गया रेजोनेंस हाइब्रिड, तो हर ऑक्सीजन पर माइनस हाफ नेगेटिव चार्ज होगा और यहां हर ऑक्सीजन पर minus one by third negative charge होगा। तो किसकी स्टेबिलिटी ज्यादा, सल्फोनिक की कि कार्बोक्स सल्फोनेट की कि कार्बोक्सिलेट की? तो आंसर आएगा sulphonate. Sulphonate anion will be more stable than the carboxylate anion. So sulphonic acid will be stronger acid than the carboxylic acid. Phenol की बात करो, फिनॉल ने एच निकला, फेनॉक्साइड आयन बना। फेनॉक्साइड का रेजोनेंस कराइए, नेगेटिव चार्ज अंदर आया तो ऑर्थो पे नेगेटिव चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज यहां से चला तो पैरा पे नेगेटिव चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज यहां से दूसरे ऑर्थो पे गया, नेगेटिव चार्ज यहां से फिर वो ऑर्थो पे गया। तो हमें आर एस तो मिले five, out of the five R S three R S ऐसे हैं जिसमें नेगेटिव चार्ज कार्बन पर दौड़ रहा है और कार्बन पे नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी क्या होती है, कम होती है। तो एडवांस का क्वेश्चन है, फेनॉक्साइड आयन में 5 आर एस मिलते हैं, कार्बोक्सिलेट एनायन में 2 आर एस मिलते हैं, फिर भी फेनॉक्साइड आयन की स्टेबिलिटी ज्यादा कम है। क्यों? क्योंकि negative charge is delocalised on the ortho and para position which is carbon, and we know that negative charge on the carbon will be less stable. इसलिए फेनॉक्साइड आयन की स्टेबिलिटी क्या हो गई? कम हो गई। और अगर हम बात करें वाटर से एच निकाला तो हाइड्रोक्साइड आयन बना, हाइड्रोक्साइड आयन में तो रेजोनेंस ही नहीं हो रहा है। इथाइल अल्कोहल से एच निकाला तो इथॉक्साइड आयन बना, इथॉक्साइड आयन में भी रेजोनेंस नहीं हो रहा है। और ऊपर से ये नेगेटिव प्लस, यहाँ पे इथाइल का प्लस आई है, इसका नेगेटिव चार्ज लोकलाइज्ड है तो लेस स्टेबल है। यहाँ के पर इथाइल प्लस आई कर, लोकलाइज्ड है, इथाइल प्लस आई कर रहा है, स्टेबिलिटी कम होगी, प्लस आई वाला स्टेबिलिटी को डिक्रीज करेगा। तो अगर हम कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी की बात करें बेटा, तो sulphonate anion is the more stable then the carboxylate anion, फिर फेनॉक्साइड, फिर हाइड्रोक्साइड, फिर इथॉक्साइड। याद रख लेना इस चीज को कई बार प्रैक्टिस करके। नेक्स्ट जो एग्जांपल की बात कर रहे हैं that is K A of polyprotic acid. Polyprotic acid क्या होता है? ऐसा एसिड जिसके पास more than one acidic hydrogen हो, polyprotic acid which have more than one acidic hydrogen. H three S O four को हम क्या बोलेंगे? डाईप्रोटिक, डाईप्रोटिक, क्योंकि टू एच प्लस यहां से निकलेगा। इसको भी हम क्या बोलेंगे? एच थ्री पी ओ फोर को ट्राईप्रोटिक। सिमिलरली अगर हम ऑक्सैलिक एसिड को बोलें, ऑक्सैलिक एसिड ये भी क्या है? डाईप्रोटिक है। ठीक है बेटा, हमेशा पॉलीप्रोटिक एसिड में Ka1 की वैल्यू ज्यादा होगी then the Ka2 then the Ka3, K1 is greater than K2 greater. इसको एक्सप्लेन किया H3PO4 से, ये देखो H3PO4, H3PO4, H3PO4 में 3H एसिडिक है। पहला H निकाला, देखो Ka1 उसे बोल रहे हैं, एक H निकला, यहां नेगेटिव चार्ज आया और रेजोनेंस कर रहा है। अब दूसरा H निकाल दो, पहले आपने इस सिंगल H को निकाल दिया, अब आपने दूसरे H को निकाल दिया। जब दूसरे H को निकालोगे तो प्रोडक्ट में डबल नेगेटिव आएगा, और डबल नेगेटिव आएगा तो रिपल्शन एक सिंगल नेगेटिव के कंपैरेटिवली वहां ज्यादा होगा। तो जब प्रोडक्ट की स्टेबिलिटी कम हो जाएगी तो H प्लस के निकलने का रेट क्या हो जाएगा? स्लो हो जाएगा। अगर हम तीसरा वाला H निकालें, इस H को भी निकालें, Ka3, अब ट्रिपल नेगेटिव आ गया, ट्रिपल नेगेटिव आ गया तो रिपल्शन यहां पे क्या हो जाएगा? और इंक्रीज कर जाएगा। तो अब इसका स्टेबिलिटी सबसे लीस्ट है, फिर उसके बाद ये स्टेबल है, मोस्ट स्टेबल ये है। तो ऑलवेज Ka1 का rate, K1 is greater than K2 is greater than K3। मेरे ख्याल से क्लियर है बच्चों को। एक दूसरा एग्जाम्पल देते हैं, हमें Ka1 की, की वैल्यू निकालनी है। जैसे देखो ये इसे कहते हैं ऑक्सैलिक एसिड।
इसे कहते हैं मैलोनिक एसिड। थ्री कार्बन के एसिड को क्या बोलते हो? मैलोनिक एसिड। फोर कार्बन के एसिड को क्या बोलते हो? डाइओइक एसिड को सक्सीनिक एसिड। फाइव कार्बन के एसिड को क्या बोलते हो आप? ग्लूटेरिक एसिड। सिक्स कार्बन के डाइओइक एसिड को क्या बोलते हो आप? एडिपिक एसिड। ध्यान से सुनना, जब इसका के ए वन की वैल्यू देखी जाती है तो K A one oxalic, malonic, succinic, adipic और ग्लूटेरिक की सबसे कम होती है, क्योंकि एक एच जब निकालोगे, से फॉर एग्जांपल इसके एच को हमने निकाला तो नेगेटिव चार्ज यहां पे आया, ये एसिड क्या कर रहा है? माइनस आई कर रहा है। अब इसके जब एच को निकालोगे तो यहां पे नेगेटिव चार्ज आएगा, ये भी एसिड माइनस आई कर रहा है, लेकिन इस एसिड के और इस एसिड में डिफरेंस क्या है? ये एसिड की डिस्टेंस इंक्रीज कर गई वन कार्बन से, तो अगर डिस्टेंस इंक्रीज कर गई तो इसका माइनस आई क्या हुआ? कम लग रहा है, यहां पे माइनस आई ज्यादा लग रहा है। ऐसे हर स्टेप पे जैसे जैसे आप कार्बन की चेन की लेंथ इंक्रीज कर रहे हो, दूसरा एसिड कार्बोक्सिलेट एनायन से दूर होता चला जा रहा है। अगर वो दूर होता चला जा रहा है तो माइनस आई करने की टेंडेंसी जब डिस्टेंस इंक्रीज करता है तो डिक्रीज होती चली जाती है, डिक्रीज हो गई। ये देखो माइनस एच माइनस आई करने की टेंडेंसी डिक्रीज हो गई, माइनस आई करने की टेंडेंसी डिक्रीज हो गई जैसे जैसे डिस्टेंस इंक्रीज करेगा, तो के ए वन की वैल्यू डिक्रीज कर रही है, लेकिन के ए टू की वैल्यू इंक्रीज कर जाती है। क्यों? क्योंकि अगर हम यहां से यहां भी एच निकाल दें तो दोनों नेगेटिव पास पास आएंगे, भयंकर रिपल्शन होगा, रिपल्शन यहां थोड़ा कम हो जाएगा, यहां रिपल्शन डिस्टेंस और बढ़ गया और कम हो जाएगा, यहां रिपल्शन और एक एसिड ऊपर एक एसिड नीचे है, यहां पे एक एसिड और ऊपर है, एक एसिड नेगेटिव चार्ज और नीचे है, तो के ए टू की वैल्यू क्या हो जा रही है? के टू की वैल्यू इंक्रीज करेगी और के वन की वैल्यू क्या करेगी? डिक्रीज करेगी। याद रखना, ऑक्सैलिक, मैलोनिक, सक्सिनिक, ग्लूटेरिक। अगर कभी-कभी एक मैथमेटिकल रिलेशनशिप इसमें पूछ लेते हैं, अगर के ए वन अपान के ए टू की बात कर दें इन स्ट्रक्चर्स में, के ए वन अपान के टू, तो अगर हम के ए वन की वैल्यू करें तो के वन क्या हो रहा है? डिक्रीज हो रहा है, और के टू क्या हो रहा है? इंक्रीज हो रहा है, तो के ए वन अपान के टू क्या होगा? डिक्रीज करेगा, डिक्रीजेस। देखा से क्लियर है? लेफ्ट टू राइट जब आप ऑक्सैलिक से इधर जा रहे हो तो के वन ऊपर की वैल्यू डिक्रीज कर रही है और नीचे की वैल्यू इंक्रीज कर रही है, तो ओवरऑल रिजल्ट क्या आएगा? डिक्रीज होता चला जाएगा। इस तरीके से हमने आप बच्चों को के ए ऑफ पॉलीप्रोटिक एसिड सिखाया। होप आपको समझ में आया। तो बेटा आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं दैट इज, uh, मैलिक और फ्यूमेरिक एसिड के बीच में, uh, एसिडिक स्ट्रेंथ को जस्टिफाई करने वाले हैं। पहली चीज तो याद रखना कि मैलिक और फ्यूमेरिक का जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है वो C four H four O four है।
और मैलिक और फ्यूमेरिक एसिड ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हैं। मैलिक और फ्यूमेरिक एसिड कैसे आइसोमर्स हैं? ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हैं, जो हम आगे स्टीरियो में पढ़ेंगे, जिसे बोलते हैं जीआई, ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हैं। और एडवांस की भी प्रॉब्लम ऐसे आती है कि C four H four O four एक अननोन मॉलिक्यूल है जो जीआई देता है, तो आप तुरंत आपके सामने मैलिक और फ्यूमेरिक ही नाम आना चाहिए। तो जब इनका एसिडिक स्ट्रेंथ बात करते हैं, इसका नाम, इसका, इसकी बात करते हैं, तो K A one, K A one maleic, K A one maleic जो होता है वो बड़ा होता है के ए वन फ्यूमेरिक से, के ए वन फ्यूमेरिक से। लेकिन जब के ए टू यानी ये डाइओइक एसिड है, पॉलीप्रोटिक एसिड है, यानी डाईप्रोटिक एसिड है, लेकिन जब के ए टू की बात करते हैं तो के ए टू मैलिक स्मॉलर होता है के ए टू फ्यूमेरिक से। इसी को एक्सप्लेन कर रहे हैं। देखो ये मैलिक एसिड है, ब्यूटीन डाइओइक एसिड, इसका सिस फॉर्म, ये देखो butene one two three four, butene dioic acid भी इसको बोल सकते हैं, butene dioic acid, double acid है। इसका अगर के ए वन करना है तो एक एच निकाला हमने, तो ये कार्बोक्सिलेट आयन बना, ये बना conjugate base of K A one of maleic acid, जो इस ओ और एच के साथ यहां पे क्या कर जाएगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और अगला जब इस एच को रिलीज करने की कोशिश करोगे आप के ए टू, तो मुश्किल से निकलेगा, क्योंकि पहली चीज तो ये जो हाइड्रोजन है वो ट्रैप्ड है, बॉन्डेड है, और दूसरी चीज अगर एच निकल भी जाए तो ये जो कॉन्जुगेट बेस मिल रहा है इसमें बहुत ज्यादा क्या है, रिपल्शन है। तो दूसरा वाला एच निकलने का रेट क्या हो जाएगा बेटा, स्लो हो जाएगा। तो ऑब्वियसली आपने पहले ही पढ़ा हुआ है कि अगर पॉलीप्रोटिक एसिड है तो K A one greater than K two is greater than K three. अब फ्यूमेरिक की बात करें, ये भी देखो फ्यूमेरिक एसिड, ये फ्यूमेरिक एसिड, इसका भी नाम यही है butene dioic acid, butene dioic acid, दोनों का नाम ब्यूटीन डाइओइक एसिड। ये इसका, अ, ट्रांसफॉर्म है, ट्रांस वाले को फ्यूमेरिक और सिस वाले को मैलिक। के ए वन आपने सिंगल एच निकाला, एच निकला, नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस कर रहा है, बट हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं होने वाली है, तो इसकी स्टेबिलिटी थोड़ी सी ऊपर वाले के कंपेरेटिवली कम आएगी क्योंकि यहाँ हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं हो रहा है। लेकिन जब के ए टू दूसरा एच आप निकालोगे, यहाँ से दूसरा एच निकालोगे तो एच आसानी से निकल जाएगा क्योंकि ये एच ट्रैप नहीं है। और जो प्रोडक्ट बन रहा है उसमें दोनों नेगेटिव अपोजिट डायरेक्शन में, अगर दोनों नेगेटिव अपोजिट डायरेक्शन में है तो यहाँ रिपल्शन कम होगा और यहाँ रिपल्शन क्या होगा, ज्यादा होगा। तो यहाँ पर लेस रिपल्शन है, यहाँ पर क्या है बेटा, लेस रिपल्शन है क्योंकि both negative charges are in the opposite direction और यहाँ both negative charges are in the same direction. तो मेरे ख्याल से एक्सप्लेनेशन क्लियर है कि के ए वन का जो प्रोडक्ट है मैलिक का, के ए वन ऑफ फ्यूमेरिक के प्रोडक्ट से ज्यादा स्टेबल है क्योंकि यहाँ हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, और के ए टू मैलिक का जो है उसका जो प्रोडक्ट है वो लेस स्टेबल है और के ए टू फ्यूमेरिक का जो प्रोडक्ट है वो ज्यादा स्टेबल है। तो प्रोडक्ट की स्टेबिलिटी कम, तो H plus के निकलने का रेट क्या होगा, कम। तो that is the reason K A one of maleic will be greater than K A one of fumaric, but K A two of maleic will be smaller than K A two of fumaric, correct? तो इसी को हमने यहाँ पर लिख दिया है, एक्सप्लेन कर दिया है कि conjugate base of K A one of maleic acid will be more stable than the conjugate base of K1 of fumaric acid due to intramolecular hydrogen bonding. Therefore, K1 maleic will be greater than K1 fumaric. और सेकंड केस में conjugate base of Ka2 of maleic, conjugate base of Ka2 of maleic acid will be less stable than the conjugate base of Ka2 of fumaric acid due to more repulsion, due to more repulsion. So Ka2 maleic will be smaller than the Ka2 fumaric. तो बेटा मैलिक और फ्यूमेरिक एसिड के बाद अब हम लोग कार्बोक्सिलिक एसिड और उससे उसके डेरिवेटिव की बात करेंगे, करेक्ट? कॉन्सेप्ट सबका सेम ही है। क्या? Electron attracting group conjugate base की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करते हैं, इसलिए एसिडिक नेचर को इंक्रीज करते हैं, और electron donating group conjugate base की स्टेबिलिटी को डिक्रीज करते हैं, इसलिए एसिडिक नेचर क्या होता है, डिक्रीज हो जाता है। तो कॉन्सेप्ट हम बता चुके हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल्स, जितना ज्यादा एग्जाम्पल्स की प्रैक्टिस कराएँगे उतना ही आपको कॉन्फिडेंस आएगा। मैंने एग्जाम्पल्स लिख लिए हैं सो that आप बच्चों का टाइम सेव हो। तो चलो देखो, हमने सबको बताया था कि एसिड, एसिड इसलिए है क्योंकि इसने इसमें से एच निकाल दिया, और एच निकालने के बाद हमें देखना है कि ये रेजोनेंस कर रहा है और रेजोनेंस करने के साथ साथ देखो ये रेजोनेंस कर रहा है, हमने बताया था इसके टू आर एस मिलेंगे और दोनों की स्टेबिलिटी क्या होगी बेटा, इक्वल होगी, इसलिए हाइब्रिड में कंट्रीब्यूशन क्या होगा, इक्वल होगा। तो एसिड तो सब में लगा हुआ, इतना काम तो सबके साथ हो रहा है, देखो इसके साथ भी हो रहा है, इसके साथ भी हो रहा है, करेक्ट। लेकिन अब इसके कार्बन के ऑर्बिटल में ये ग्रुप कैसा लगा है वो डिसाइड करेगा कि एसिड स्ट्रांग होने वाला है या वीक होने वाला है। जैसे इलेक्ट्रॉन विड्राइंग ग्रुप अगर है तो इलेक्ट्रॉन विड्राइंग ग्रुप तो इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट करता है, तो इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट करेगा तो यहाँ पे माइनस आई वाला जो ग्रुप होगा वो एसिडिक नेचर को इंक्रीज करेगा, क्योंकि कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करने वाला है। और फॉर्मिक एसिड है, इसमें एच की ना लेने की प्रोसेस है न देने की प्रोसेस है, तो इसका आई इफेक्ट क्या माना जाता है, जीरो माना जाता है। एच का आई इफेक्ट जो माना जाता है वो जीरो माना जाता है। उसके बाद अगला जो है, अगर हमने इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा दिया, से फॉर एग्जांपल प्लस आई वाला ग्रुप लगा दिया, कौन सा ग्रुप लगा दिया, प्लस आई वाला ग्रुप लगा दिया, तो ये क्या करेगा, ये कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी को डिक्रीज करेगा और एसिडिक नेचर को क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। मैं प्लस एम की बात क्यों नहीं कर रहा हूं, क्योंकि यहां पर कोई भी ग्रुप लगाओगे, जैसे मान लो यहां पे हम कोई भी ग्रुप लगा दें तो ये जो ग्रुप होगा इस नेगेटिव के चार्ज के साथ न तो रेजोनेंस करेगा, न तो प्लस एम करेगा, न तो माइनस एम करेगा, सिर्फ और सिर्फ आई इफेक्ट से हमें इंपैक्ट को देखना है, करेक्ट। तो इसी कॉन्सेप्ट के साथ हम लोग डिफरेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करने की कोशिश कर रहे हैं। तो देखो यहां पर फ्लोरीन लगा दिया, फ्लोरीन सी एच टू एच, तो फ्लोरीन का यहां पर कैसा इफेक्ट है, माइनस आई इफेक्ट है। यहां क्लोरीन लगा दिया, क्लोरीन का कैसा इफेक्ट है, माइनस आई है। एस्टिक लगा, मिथाइल लगा दिया, माइनस आई का ग्रुप हटा दिया, तो माइनस आई उसका ज्यादा, माइनस आई इसका कम, यहां प्लस आई लग रहा है, तो इसका के का ऑर्डर जो हो जाएगा one is greater than two is greater than three. अगले एग्जाम्पल में आप नोटिस करो कि ये जो Cl है ये माइनस आई कर रहा है, और ये जो Cl है इसकी डिस्टेंस को हमने क्या कर दिया, इंक्रीज कर दिया, और यहाँ पे माइनस आई का ग्रुप ही हटा दिया, तो वो क्या कर रहा है, प्लस आई कर रहा है, तो इसका भी ऑर्डर जो जाएगा वो वन जाएगा, ये प्लस आई कर रहा है, ऑर्डर जाएगा वन जाएगा, टू जाएगा, और टू के बाद क्या जाएगा बेटा, थ्री। अगला जो फोर्थ एग्जाम्पल है, इसको आप स्टार भी बना लें तो अच्छी बात है। यहां पे देखें ये मिथाइल, यहां कार्बन है, यहां सिलिकॉन है, बाकी सब चीज तो सेम है, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन की ज्यादा है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन की ज्यादा है देन दी सिलिकॉन, इसलिए पहले की क्या हो गई, ज्यादा हो गई, दूसरे की कम हो गई। नेक्स्ट एग्जाम्पल, यहां पर डबल सीएल है, डबल माइनस आई करेगा, यहां पे सिंगल माइनस आई हो रहा है, यहां पे माइनस आई ज्यादा हो रहा है, ट्रिपल माइनस आई हो रहा है, है ना भाई, यहां पे जो माइनस आई हो रहा है वो ट्रिपल माइनस आई हो रहा है। तो सबसे पहले हमने थ्री को किया, फिर वन को किया और फिर टू को किया।
नेक्स्ट एग्जांपल में आप नोटिस करें हाइब्रिडाइजेशन, सब जगह यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन sp है, यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन sp2 है, यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन sp3 है और यहाँ पर पीएच है। पीएच का डबल डबल हाइब्रिडाइजेशन, दो दो पीएच, मतलब एक पीएच में नीचे भी कार्बन sp2 ऊपर भी कार्बन sp2, तो माइनस आई का जो ऑर्डर जाता है, माइनस आई का ऑर्डर अगर आप बच्चों को याद हो, पहले sp कार्बन था, तो फिर उसके बाद पीएच था, फिर उसके बाद विनाइल था, याद होना आप बच्चों को, फिर उसके बाद विनाइल था। तो sp वाले को यानी फर्स्ट वाले को टॉप में लिया, फर्स्ट वाले के बाद थर्ड जाएगा, थर्ड के बाद सेकंड जाएगा और सेकंड के बाद फर्स्ट जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नोटिस करें तो CN, ये CN क्या कर रहा है बेटा, माइनस आई कर रहा है, याद रखना माइनस एम नहीं करेगा। ये कीटोन है, ये भी माइनस आई कर रहा है, यहाँ पे प्लस आई का ग्रुप लग गया तो ऑर्डर क्या जाएगा, one is greater than two is greater than three, क्योंकि CN का माइनस आई ज्यादा होता है और कीटोन का माइनस आई कम होता है। तो ये मैंने कुछ एग्जांपल्स कराए, आप बच्चों को कॉन्सेप्ट लगाना है, आपको आई इफेक्ट लगाना है जो कि डिस्टेंस से डिपेंडेंट होता है। आई इफेक्ट नंबर से चेंज होता है, जैसे मान लो डबल सीएल लगाया, कहां गया, यहां पे देखें आप डबल सीएल है, यहां पे ट्रिपल सीएल है, ट्रिपल सीएल को ज्यादा कर दिया यानी एडिटिव इफेक्ट है, और यहां सिंगल सीएल है। डिस्टेंस से इनवर्सली प्रोपोर्शनल, यहां पे नजदीक है, यहां पे दूर हो गया। अब कुछ एग्जांपल्स डायरेक्टली एनसीईआरटी से कर रहे हैं, ऐसे ही मेंस में एनसीईआरटी के क्वेश्चंस आ जाते हैं, कभी कॉन्सेप्ट लगता है, कभी एक्सपेरिमेंटल चलता है, आप बच्चों को ध्यान देना है। तो inorganic acid is always stronger acid than the organic acid. Inorganic acid always stronger acid, क्योंकि इनऑर्गेनिक एसिड में आयनिक बॉन्ड होता है, वाटर में डालोगे आयोनाइज कर जाएगा, एच प्लस के निकलने का रेट फास्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे ट्रिपल फ्लोरीन लगा है, एक पीएच है, आसान है, one is greater than, two is greater than, three is greater than four. Inorganic acid is always stronger acid. Next question में यहाँ पे देखो फ्लोरीन लगाया हुआ है, यहाँ पे माइनस आई फ्लोरीन का है, यहाँ पे माइनस आई क्लोरीन का है, यहाँ पे भी माइनस आई क्लोरीन का है, बट डबल है, और यहाँ पे नाइट्रो लगा हुआ है, यहाँ पे भी ये क्या कर रहा है, माइनस आई कर रहा है, माइनस आई कर रहा है। देखिए इससे माइनस एम नहीं करेगा क्योंकि कॉन्जुगेशन नहीं है। अब इस क्वेश्चन को मैं स्टार बना रहा हूं, देखो C F three C double bond O H और C C L three C double bond O H में सबसे पहले तो जाएगा सी एफ थ्री, यहां पे नंबर वन गया और यहां पे नंबर टू गया। अब क्वेश्चन उठता है कि थर्ड और फोर्थ में हम किसको कंपेयर करें। यहां पर एक नाइट्रो लगा है, यहां पे डबल सी एल लगा है, जबकि नाइट्रो का माइनस आई ज्यादा होता है और सी एल का माइनस आई कम होता है। तो एक कुछ रूल्स याद रखोगे तो आसानी से आई इफेक्ट्स को हम अप्लाई करके क्वेश्चंस कर सकते हैं, एसिडिक या बेसिक स्ट्रेंथ निकाल सकते हैं। तो यहां पे मैंने लिखा है rules for applying I effect.
एक टर्म यूज होता है डीएनपी, डीएनपी। तो जब इंडक्टिव इफेक्ट को हम अप्लाई करें तो सबसे पहले हम देखें कि डिस्टेंस कोई भी ग्रुप अगर नजदीक है तो वो इंपैक्ट आई इफेक्ट का ज्यादा करेगा और जो दूर है वो इंपैक्ट आई इफेक्ट का कम करेगा, चाहे नजदीक वाले ग्रुप का माइनस आई कम ही क्यों ना हो। फिर से सुनो, डिस्टेंस पहले देखना। मान लो नाइट्रो है, नाइट्रो को हमने दो कार्बन के बाद लगा दिया और सीएल को हमने एक फर्स्ट कार्बन पे लगाया है, तो सीएल का इंपैक्ट ज्यादा होगा और नाइट्रो का इंपैक्ट कम होगा, तो इसे बोलते हैं डिस्टेंस। उसके बाद नंबर, नंबर मैं सिखा चुका हूं, अगर पोजीशन सेम है, अगर पोजीशन सेम है तो अगर डबल या ट्रिपल आइडेंटिकल माइनस आई वाले ग्रुप लगे हुए हैं तो उनका इंपैक्ट सिंगल वाले से ज्यादा होगा, चाहे सिंगल वाले का माइनस आई ज्यादा ही क्यों ना हो। जैसे यहां पर नोटिस करें, इसको कॉन्सेप्ट को यहां पे लगाएं, पोजीशन सेम है, कार्बन नंबर वन और कार्बन नंबर वन, बट यहां पे नंबर माइनस आई का ज्यादा है और यहां पे नंबर माइनस आई का कम है, और नंबर ज्यादा है इसलिए इसका माइनस आई का इंपैक्ट एसिड पर जो पड़ेगा वो क्या पड़ेगा, ज्यादा पड़ेगा। तो थ्री को पहले किया और फोर को बाद में किया। तो यहां नंबर से एक बार फिर से नाइट्रो का माइनस आई ज्यादा है, सीएल का माइनस आई कम है, लेकिन सीएल का नंबर ज्यादा है, जो लगा हुआ पोजीशन पर सीएल के नंबर ज्यादा है, इसलिए कलेक्टिवली एडिटिव इंपैक्ट अगर नोटिस किया जाए तो डाई सीएल का एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा होता है और नाइट्रो का एसिडिक स्ट्रेंथ कम होता है। उसके बाद पी है पोजीशन, पोजीशन का वही नजदीक अगर है तो ज्यादा करेगा और दूर है तो कम करेगा पोजीशन। तो उसके बाद यहां पे नोटिस करें अगले, अगले एग्जांपल में, अगले एग्जांपल में तो बहुत सिंपल है, माइनस आई है, ये माइनस आई है, स्ट्रेंथ से चल रहा है, सीएन का माइनस आई ज्यादा, यहाँ पे भी माइनस आई इसका कम हो गया, इसका माइनस आई और कम हो गया, तो इसका ऑर्डर जाएगा one two three four. Next question, formic acid, ये फॉर्मिक एसिड, बेंजोइक एसिड, इसमें और इसमें नोटिस करें, ये पीएच का माइनस आई होता है, इस पीएच का भी माइनस आई होता है, इस मिथाइल का प्लस आई होता है, और इस एच का क्या होता है, आई इफेक्ट जीरो होता है। अब इसमें और इसमें आप बच्चों को परेशानी होती है, पीएच का माइनस आई जो होता है वो ग्रेटर होता है देन दी प्लस एम। मैं बताऊंगा इसको जब बेंजोइक एसिड पढ़ाऊंगा, प्लस एम इसका वेरी वीक है, वेरी वीक है, तो ओवरऑल इंपैक्ट इसका माइनस आई का लिया जाता है। एक्सपेरिमेंटल है तो आप बच्चों को फार्मिक और बेंजोइक में फार्मिक को पहले करना है, बेंजोइक को बाद में करना है। प्लस एम इसका डोमिनेटिंग है, फिर भी इसका प्लस एम इतना ज्यादा डोमिनेटिंग नहीं है कि वो क्या करे, एसिडिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज कर दे। एक्सपेरिमेंटल है, तो यहाँ पे फॉर्मिक एसिड को पहले किया, फिर बेंजोइक एसिड को किया, फिर थर्ड को किया, और फिर उसके बाद किसको किया, फोर्थ को किया। नेक्स्ट एग्जांपल में एक सीएल लगा है तो यहाँ पे क्या हो रहा है, माइनस आई, फिर यहाँ पे फॉर्मिक एसिड, बेंजोइक एसिड और एसिटिक एसिड का क्या लग रहा है, प्लस आई लग रहा है। सबसे पहले यहाँ पे वन गया, वन के बाद टू गया, टू के बाद थ्री गया, थ्री के बाद फोर गया। फॉर्मिक, बेंजोइक और एसिटिक एसिड को मैं अलग से एक्सप्लेन करने वाला हूं। देखो फॉर्मिक एसिड के बारे में आप नोटिस करें, फॉर्मिक एसिड ने एच निकाल दिया और यहां पर सिंपल ये क्या कर रहा है बेटा, रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है। बेंजोइक एसिड की अगर हम बात करें, बेंजोइक एसिड ने भी एच रिमूव कर दिया। अब ध्यान से यहां पे हम लोगों को देखना है, एक्सपेरिमेंटल वैल्यू को जस्टिफाई करने की कोशिश करनी है। देखिए पहली बात, ये जो नेगेटिव चार्ज है ये बेंजीन के अंदर रेजोनेंस नहीं करेगा, क्योंकि इस नेगेटिव का बेंजीन से देखो डबल डबल सिग्मा है, रेजोनेंस नहीं होगा। ये नेगेटिव चार्ज इसके साथ ही रेजोनेंस करेगा। और ये फिनाइल का यहां पे इंपैक्ट क्या हो रहा है, plus M, but very weak. Very weak क्यों? क्योंकि जब प्लस एम का ऑर्डर आप देखोगे तो फिनाइल के जस्ट नीचे क्या आ रहा है, हेलोजन्स, और हेलोजन्स का फिर डोमिनेटिंग फैक्टर क्या है, प्लस एम और माइनस आई में डोमिनेटिंग फैक्टर माइनस आई हो जाता है। तो पीएच एक तरीके से बेंच मार्क पे है, यानी पीएच के नीचे के जो एटम्स हैं वो माइनस आई करना शुरू कर देते हैं। तो इसका प्लस एम बहुत ज्यादा नहीं है, बहुत वीक है। इनफैक्ट ये जंप करने की कोशिश कर रहा है कि मैं रेजोनेंस करूंगा, जबकि ये नेगेटिव चार्ज इस कार्बोनिल के साथ पहले से ही बहुत बढ़िया से रेजोनेंस कर रहा है। ये, ये, ये पीएच अगर, अगर इलेक्ट्रॉन अंदर से बाहर भी निकले तो इसकी एरोमेटिसिटी भी ब्रेक हो जाएगी। तो ये रेजोनेंस करता नहीं है, क्योंकि ये नेगेटिव चार्ज कार्बोनिल के साथ पहले ही रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है। ये करने की, प्लस एम करने की कोशिश करता है, उस कोशिश के चक्कर में इसकी स्टेबिलिटी फॉर्मेट एनायन से क्या हो जाती है, कम हो जाती है। अब एसिटिक एसिड की बात करो, एसिटिक एसिड ने एच निकाल दिया तो एसिटेट आयन बना। अब एसिटेट आयन में नेगेटिव चार्ज तो रेजोनेंस कर ही रहा है, लेकिन मिथाइल का यहां बहुत ज्यादा क्या हो रहा है, प्लस आई लग रहा है। इसका मतलब फिनाइल का जो प्लस एम करने की जो कोशिश हो रही है वो इतना कम हो रही है कि मिथाइल का प्लस आई उसके ऊपर क्या हो जाता है, डोमिनेट कर जाता है। तो हम आप बच्चों को सजेस्ट करेंगे कि एग्जाम्पल नंबर फाइव को ध्यान से याद रखने की कोशिश करें कि क्लोरीन में तो कोई परेशानी नहीं है। अगर फार्मिक, बेंजोइक और एसिटिक एसिड की बात करें तो फार्मिक एसिड की एसिडिटी ज्यादा है, फिर बेंजोइक एसिड, क्योंकि बेंजोइक एसिड में थोड़ा सा प्लस एम करने की टेंडेंसी है, लेकिन वो टेंडेंसी इतनी ज्यादा नहीं है कि वो मिथाइल के प्लस आई को क्या कर जाए, क्रॉस कर जाए। इसलिए बेंजोइक एसिड यहां आता है और एसिटिक एसिड सबसे बाद में जाता है। तो इस तरीके से हमने आप बच्चों को।
कार्बोक्सिलिक एसिड और उसके डेरिवेटिव्स के बारे में बताया, कैसे एसिडिक स्ट्रेंथ को हमें कंपेयर करना है। एक बार फिर से हम बता दें, आई इफेक्ट को कंपेयर करने के लिए ये शॉर्टकट याद रखना, डी एन पी। डी का मतलब डिस्टेंस, डिस्टेंस का मतलब ये होता है कि जैसे, अ, एक, अ, लेस माइनस आई वाला ग्रुप नजदीक है और ज्यादा माइनस आई वाला ग्रुप दूर है, तो less minus I will be dominating over the more minus I group, because less minus I वाला नजदीक में है। डिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। डिस्टेंस हो गया। नंबर, अगर डिस्टेंस सेम हो तो डबल सीएल लगा होगा तो माइनस आई ज्यादा लगेगा, वन सीएल लगा होगा तो माइनस आई कम लगेगा। अगर other next one is position, एक सिमिलर ग्रुप हो तो एक पोजीशन साइनाइड का से फॉर एग्जांपल कार्बन नंबर वन पर है और दूसरे एग्जांपल में कार्बन नंबर थ्री पर है, तो carbon number one will be more dominating than carbon number three.